Welcome to Swatistaan. मैं स्वाति कांवर शेयर करने जा रही हूँ आप सभी के साथ Rabri की रेसिपी। इसमें जो मेन फ्लेवर है वो हम केसर का देंगे। बाकी Rabri बनाने के लिए हमको थोड़े से पेशेंस की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसको बनाने में वक्त लगता है, हमको थोड़ा अलर्ट रहना पड़ता है और फ्लेम का ध्यान रखना होता है। बाकी जो भी इसके स्टेप्स हैं वो बहुत ही सिंपल है, आप इसको अपने घर में आराम से बना सकते हैं। अब चलिए आइए शुरू करते हैं बनाना। Rabri बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये दो लीटर फुल क्रीम दूध। आपको यहाँ पे फुल क्रीम दूध ही लेना है, जिसमें मलाई अच्छी खासी निकल कर आती है। और इस दूध को आपको मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है। जब इसमें उबाल आ जाए तो आप देखेंगे कि ये जो मलाई की एक लेयर है ये इस तरीके से सेपरेट होने लग जाती है। तो आपको इनको ना सेपरेट करके साइड में इनको लगाना है और ये जो भी कढ़ाई में आप इसको बनाएंगे या गहरे बर्तन में, ये उसमें ना स्टिक होती जाएगी। और ऐसे ही नीचे से भी आपको इसको चलाना है बीच-बीच में, जिससे कि दूध नीचे जल ना जाए जिस भी बर्तन में आप उसको गर्म कर रहे हैं। 20 मिनट आपको इसी तरीके से लो फ्लेम पे इसको उबालना है। और जब दूध थोड़ा कम होने लग जाए, इसकी क्वांटिटी कम होने लग जाए, तो इस पॉइंट में आपको यहाँ पे ना ये एक चौथाई चम्मच केसर लेनी है, उसमें तीन से चार चम्मच दूध डाल के इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही सोक करना है। और फिर इसी पॉइंट में ही 20 मिनट बाद आपको यहाँ पे डालना है और इनको अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और अब आपको ना यही प्रोसीजर फॉलो करना है, बीच-बीच में आपको दूध को चलाना है। जो भी मलाई की लेयर ऊपर आएगी उसको आपको इस तरीके से साइड में लगा देना है। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी कढ़ाई या फिर जो भी बर्तन में आप ये बना रहे हैं वो पतली है साइड से, तो अगर आप इसको स्टिक करेंगे तो ये जल सकती है। जैसे कि ये मेरी कढ़ाई है, ये थोड़ी सी मोटी है तो इसमें ये जलेगी नहीं, इसलिए मैं यहाँ पे साइड में स्टिक कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप ये स्टिक ना करें और इसी में ही मिक्स करते रहें, इससे दूध भी जल्दी गाढ़ा होगा। और बस आपको ना इसको मिक्स करते रहना है, बीच-बीच में चलाते रहना है। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि दूध नीचे से जलना नहीं चाहिए। और अगर आप इस तरीके से बनाएंगे, जिस भी बर्तन में वो थोड़ा सा ना हैवी होना चाहिए, और फिर आप इस तरीके से मलाई को साइड में सेट करेंगे तो इस तरीके से ना आपकी जो Rabri है वो लच्छेदार बनेगी। उसमें जो मलाई की लेयर है ये इसी तरीके से निकल कर आएगी और इसको हम बाद में मिक्स करेंगे, अभी आप आगे देखेंगे। तब तक आपको इसी तरीके से ही लो फ्लेम पे इसको बनानी है। आप चाहें तो ना बीच में फ्लेम को मीडियम भी कर सकते हैं या लो मीडियम कर सकते हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जितना लो फ्लेम पे इसको बनाएंगे इसका टेस्ट और ज़्यादा निकल कर आएगा। अगर आप मेरी तरह ही दो लीटर दूध में बनाएंगे या इससे ज़्यादा तो आपको डेढ़ से दो घंटे लग जाएंगे। बस आपको ना यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जैसा कि आप देख रहे हैं फ्लेम लो रखनी है। इसमें जब भी लेयर आएगी आपको साइड से हटाना है और नीचे से भी आपको दूध को चलाना है, जिससे कि दूध आपकी कढ़ाई में या जो भी बर्तन में आप बनाएंगे उसमें लग ना जाए।
और ऐसे ही साइड में आपको लगाना है। और बाकी अगर आपको कढ़ाई अगर आपकी पतली है उसमें भी आपको क्या करना है वो मैंने आपको बता दिया है। आपको ये जो स्टेप है इसको स्किप करना है। ये जो मलाई मैं साइड में लगा रही हूँ आपको बस ऐसे ही नॉर्मली इसको मिक्स करते रहना है। और जब ये बनने वाली हो, जब इसकी क्वांटिटी ऑलमोस्ट वन थर्ड होने को हो जाए तो इस पॉइंट में आपको डालनी है चीनी। चीनी यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच। ये बहुत ज़्यादा मीठी नहीं होती है, बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। आधा चम्मच छोटा मैं इसमें डाल रही हूँ ये इलायची पाउडर। थ्री फोर्थ चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ये क्रश करे हुए ड्राई फ्रूट्स। इनको मैंने ग्राइंडिंग जार में पीस लिया था। यहाँ पे मैंने ये काजू बादाम पिस्ता का ये पाउडर बना लिया था इस तरीके से दरदरा। इनको आपको मिक्स करना है। अब आप जैसा कि देख सकते हैं दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, इसकी क्वांटिटी भी काफ़ी डिक्रीज़ हो चुकी है। जब ये इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो अब ये जो लेयर हमने साइड में लगाई थी ना, इसको आप इस तरीके से निकाल लें। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें लेयर बिल्कुल भी नहीं जली है क्योंकि हमने फ्लेम को यहाँ पे लो रखा था। अभी आप देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी में भी फ़र्क पड़ेगा और आपको बस आखिरी पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे आपको इसको और बॉईल करना है। इससे ये जो मलाई की लेयर हमने अभी साइड में लगाई थी ना, वो थोड़ी सी सूख गई थी। बॉईल करने के बाद इनकी लेयर इस तरीके से निकल कर आएगी जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अब इस पॉइंट में आपको ना फ्लेम को बंद कर देना है। और अब चलिए इसको हम अच्छे से सर्व करते हैं। इनको मैं सर्व करूँगी ये कुल्हड़ में। इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। एकदम ट्रेडिशनल तरीके से इसको सर्व करेंगे। ऊपर से ये थोड़े से कट करके पिस्ता डाल रही हूँ ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छी लगे। बाकी इसकी प्रेजेंटेशन के लिए ये जो सिल्वर वर्क है ये मैं इसमें लगा रही हूँ, ये आपको आराम से मिल जाएगी। और अगर आपके पास नहीं है या आसपास आपके अवेलेबल नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। बस अब इसको सेट करने के बाद हमको इसको फ्रिज में रखना है ठंडा करने के लिए। कम से कम एक घंटे के लिए आप इसको फ्रिज में रखें, इससे इसका टेस्ट और कंसिस्टेंसी और अच्छी हो जाएगी। और अब देखिए फ्रिज में रखने के बाद इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये एकदम परफेक्ट हो गई है। हमारी Kesar Rabri तैयार है। इसको अब आप अपने घर में आराम से बना सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, इसका कलर भी एकदम परफेक्ट आया है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट्स इसमें स्किप कर सकते हैं, चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी जो INGREDIENTS की लिस्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
सो ये है मेरी Kesar Rabri की रेसिपी। अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो, आपको नई रेसिपी सीखने को मिली हो तो मुझको कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसको जल्दी से कर लें और सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching.